डुमरी विधानसभा उपचुनाव की तारीखों का ऐलान, 5 सितंबर को होगा मतदान और 8 को आएगा रिजल्ट। 17 अगस्त को होगा नामांकन। तेज होगी डुमरी में राजनीति। भारत निर्वाचन आयोग ने मंगलवार 8 अगस्त को डुमरी उपचुनाव का ऐलान कर दिया है। तत्कालीन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन से रिक्त हुई झारखंड विधानसभा की इस सीट पर चुनाव के लिए 5 सितंबर को वोट डाले जाएंगे। 8 सितंबर को चुनाव का नतीजा आएगा। निर्वाचन आयोग द्वारा चुनाव की घोषणा के साथ ही संबंधित विधानसभा क्षेत्र में आचार संहिता लागू हो गई है। आयोग द्वारा जारी कार्यक्रम के अनुसार डुमरी उपचुनाव के लिए 10 अगस्त को अधिसूचना जारी होगी। 17 अगस्त को होगा नामांकन। इसी के साथ नामांकन शुरू हो जाएगा। नामांकन की अंतिम तिथि 17 अगस्त निर्धारित की गई है। 18 अगस्त को नामांकन पत्रों की जांच होगी तथा 21 अगस्त तक नामांकन वापस लिया जा सकेगा। मंत्री बेबी देवी होंगी आईएनडीआईए की उम्मीदवार। आयोग के अनुसार 10 सितंबर तक चुनाव संपन्न कर लिया जाना है। इस उपचुनाव के लिए उत्पाद एवं मद्य निषेध मंत्री बेबी देवी का आईएनडीआईए का उम्मीदवार होना तय है। एनडीए की बात करें तो अभी तक उम्मीदवार की घोषणा नहीं हुई है। हालांकि पूरी संभावना है कि एनडीए रामगढ़ मॉडल पर यहां भी चुनाव लड़ेगा। एनडीए की ओर से आजसू की यशोदा देवी उम्मीदवार हो सकती हैं। आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो कई मौकों पर डुमरी उपचुनाव रामगढ़ मॉडल पर लड़ने की बात कह चुके हैं। रामगढ़ उपचुनाव में आजसू उम्मीदवार सुनीता चौधरी को भाजपा का पूरा समर्थन मिला था, जिसके आधार पर आजसू की जीत हुई थी। कांग्रेस को अपनी सीट खोनी पड़ी थी। 5 जनवरी को होंगे मतदान। डुमरी उपचुनाव में वैसे सभी मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, जिनका नाम इसी वर्ष 5 जनवरी को प्रकाशित मतदाता सूची में सम्मिलित थे। 1 जनवरी 2023 को अर्हता तिथि मानते हुए मतदाता सूची का प्रकाशन किया गया था। डुमरी उपचुनाव में वोट ईवीएम मशीन के माध्यम से डाले जाएंगे, साथ ही इसमें वीवीपैट का भी इस्तेमाल किया जाएगा। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल NEWS JHARKHAND पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें।